नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 23 जनवरी 2024 मंगलवार का दिन है। पौष माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि और नक्षत्र है आद्रा। वैधृति नामक योग बन रहा है। जीत मुहूर्त है दोपहर बारह ग्यारह से दोपहर बारह चौवन तक। राहु काल समय है दोपहर दो तीस से शाम चार बजे तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। तो वृश्चिक वालों, आज का दिन आपके लिए उत्तम है। धन की स्थिति में धीरे धीरे सुधार होगा। परिवार में सभी आपसे खुश रहेंगे, लेकिन आपको कुछ कमी सा महसूस होगा। किसी बात को चिंता रह सकती है। हालाँकि अगर आप अपने मित्रों से अपने चिंता के बारे में शेयर करेंगे तो समाधान भी आपको प्राप्त हो सकता है। बेवजह का खर्च थोड़ा होगा। आज शत्रुओं से थोड़ा सावधान भी रहना है। हालाँकि कोई भी निर्णय लेने में जल्दबाजी मत कीजिए, वाणी पर थोड़ा कंट्रोल रखिए और परिवार में सुख शांति रहेगी। अपनी इच्छा शक्ति को जितना बेहतर करेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। आज वाहन सावधानी से चलाइएगा और निर्धन को अगर कुछ दान कर दें तो उत्तम रहेगा आपके लिए। माता पिता के द्वारा आपके किए गए कार्यों की हो सकता है उतना आपको आपके पक्ष में ना बोलें जितना आप चाहते हैं। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी बहुत अच्छा नहीं दिखता, तो कुछ मामलों में समय भारी चल रहा है, तो ध्यान रखना है। विदेश यात्रा वगैरह के हालाँकि योग इसमें बने हुए हैं। वाहन खरीदने की योजना अभी टाल दीजिए दो चार दिन। अनावश्यक खर्च में थोड़ा कटौती कर लीजिएगा और इस समय कुछ अच्छी चीज़ें भी होंगी, जैसे कि दोपहर के बाद से स्थिति आपकी आपके पक्ष में ज़्यादा होंगी। ऑफिशियल कार्यों को आप समय रहते पूरा करेंगे। और दूसरा, कारोबार परिवार के लिए जो भी आपने नियम बनाए थे वैसा ही चलिए। जो युवा वर्ग हैं, अगर आप पढ़ाई या जॉब के सिलसिले में घर से दूर जाना चाहते हैं तो अभी वक्त बढ़िया चल रहा है, आप जा सकते हैं। और अगर घर से दूर रहते हैं तो अपनों से बढ़िया रिश्ता संपर्क बना रहेगा। जीवन साथी के साथ रिश्तों को बेहतर बनाए रखने का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना चाहिए। लव और या उनके किसी परिचित को दिया गया पैसा आज वापस प्राप्त हो सकता है। वैवाहिक जीवन में जो भी समस्याएँ थी धीरे धीरे समाप्त होती हुई दिखेगी। कारोबारी हैं तो तरक्की के अवसर मिलेंगे और घर परिवार में धार्मिक आयोजन होगा। आशा निराशा के भाव रहेंगे थोड़ा सा मन में। माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। लेखन बौद्धिक कार्यों में धन लाभ के योग हैं। जीवन साथी का सपोर्ट भी प्राप्त होता हुआ आपको दिखेगा। और आज आपके लिए स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा ख्याल रखना है, थोड़ा आराम करें, क्योंकि भाग दौड़ तो आप करते हैं पर खुद को ही समय देना भूल जाते हैं। वैसे कोई मंगल कार्य होगा, खान पान का ख्याल रखना है और हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत करें तो उत्तम।
रहेगा। परिवार में सुख शांति स्थिरता है, इसका आनंद उठाइए। दोपहर के बाद से स्थिति आपके पक्ष में आएगी और आर्थिक मामलों में भी चीज़ें धीरे धीरे आपके पक्ष में आ रही है, इसके लिए आप तैयार रहिए। आज लाभदायक दिन है क्योंकि धन प्राप्ति के विशेष योग हैं जो आपको सुकून देगा, मनोबल आत्मविश्वास बढ़ेगा, पुरानी समस्याओं का अंत होगा, मंगल की कृपा से आपके अंदर साहस बढ़ेगा, कार्य करने को उत्साह रहेगा, दाम्पत्य जीवन में देर शाम प्रेम सहयोग की भावना बढ़ेगी, सुख शांति अनुभव होगा। और अगर किसी किसी भी तरह का स्वास्थ्य संबंधी मुश्किलों से परेशान थे तो धीरे धीरे अब राहत मिल रही है। आपका शुभ रंग सुनहरा भाग्य साथ निभाएगा। आज के दिन करीब पचहत्तर प्रतिशत और भाग्यांक रहेगा आठ। तो जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं, आज खुशी से भरा वक्त गुजारेंगे और आज के दिन बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है अपने स्वास्थ्य का। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।